नमस्कार दोस्तों मैं शाशोतर आप सभी का स्वगत करता हूँ ट्रिगर नियुस में एक यानेवी दिसमलियों पांच रुपे सस्ता हुआ कमर्शियल सेलेंडर हर महिने की पहली तारीक को सरकारी तेल कंपनिया रसोईंग गैस के दाम में दाम की समिक्षा करती है एक फरवी 2022 को ही पेश होने वाला है आम बजट जो की पेश हो चुका है लेकिन आम बजट पेश होने से पहले ही ये अच्छी ख़बर है कि कमर्शियल रसोईंग गैस सेलेंडर के दाम में बड़ी कटाउती की गई है कमर्शियल गैस सेलेंडर के दाम 91.5 रुपए सस्ते हुए है आम बजट के लिए ये राहत देने वाली ख़बर है वहीं घरेलू गैस 14.2 किलो सेलेंडर के दाम में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है जानकारी के मुताबिक फरवरी माह में राष्टी राधरी नई दिल्ली में नौन सबसीडी वाले घरेलू गैस के रेट अभी 899 रुपए 50 पैसे ही रहेंगे वहीं कोलकता वालों के दिए 14.2 किलो वाले घरेलू एल्पीजी सेलेंडर 926 रुपए में मिलेगा वहीं मुंबई में भी दिल्ली वाला रेट ही रहेगा जबकि चिन्नई में घरेलू रसोइंग गैस सेलेंडर 915 रुपए 50 पैसे में रहेगा बतादे कि अंतरदास्टी बजार में कच्चे तेल की कीमते लगातार बढ़ रही है इसके बावजूद देश में ना पिट्रोल महंगा किया जा रहा है और ना ही रसोइंग गैस के दाम बढ़ रहे हैं माना जा रहा है कि सरकार ने पांच राज्यों में होने वाले चुनाओ को देखते हुए यह फैसला लिया है इससे पहले 6 अक्टूबर को रसोइंग गैस के दाम बढ़ाए गए थे उसके बाद से दाम में कोई बढ़ाव नहीं आया है यानि तेल कंपनिया हर महने की पहली तारिक को समिक्षा करती हैं लेकिन नॉम्बर 2021, दिसंबर 2021, जनवरी 2022 और फरवी 2022 में कोई बढ़ाव नहीं किया गया था इससे पहले सितंबर 2021 से जनवरी 2022 के बीच एलपीजी घरेलू सेलेंडर केवल 15 रुपए ही महगे किये गए थे एक सितंबर 2021 को दिली में गैर सेपसीडी वाला 14.2 किलो का घरेलू एलपीजी सेलेंडर 884.50 रुपए था 6 अक्टूबर को 15 रुपए बढ़कर 899.50 पैसा हो गया 6 अक्टूबर के बाद इनमें कोई बढ़ाव नहीं हुआ है हला कि इस दोरान कच्छे तेल के दाम में काफी उच्छाला चुका है इस बीच पिट्रول और डिजल की दरें नंबर से इस्थित हैं दिली में पिट्रोल की कीमत 95 रुपए प्रतिर लीटर के आस पास है वहीं डिजल की कीमतों की रहत टोल और डीजल की कीमतों की तरह LPG गैस सिलेंडर की दरें सरकारी तेल विप्रार कंपनियों द्वारा तै की जाती है सरकार उप भुकताओं को सब्सीडियो वाले घरेलू LPG सिलेंडर पर सब्सीडियो प्रदान करती है दोस्तों आज की वुड़ी में बस इतना ही एसी हमारे साथ बने रहे हैं मैं चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद